Hello students, atomic structure chapter हमारा चल रहा है, जिसमें आज का हमारा टॉपिक है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का मतलब क्या होता है? डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन को डिस्ट्रीब्यूट करना, ठीक है ना, डिस्ट्रीब्यूट करना यानी कि बांटना। हमने इलेक्ट्रॉन को, जैसे बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं, हमने पहले इनको इलेक्ट्रॉन दिया, फिर इनको दिया, फिर इनको दिया, फिर इनको दिया, और कौन कितना इलेक्ट्रॉन ले रहा है उनके कैपेसिटी के अकॉर्डिंग हम उनको इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, यानी कि बांटेंगे, ठीक है, बांटना। जैसे बहुत सारे लोग मान लीजिए कतार में बैठे हुए हैं, हम कोई चीज़ लेकर के उनको डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, ठीक है, तो जो चीज़ें मान लीजिए कि हम उनको मैंगो डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, ठीक है ना, तो मैंगो डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं तो उस तरीके से, उसी तरीके से जैसे मैंगो डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं उसको हम कह सकते हैं मैंगो कॉन्फ़िगरेशन। तो उसी तरीके से हम इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो उसको हम क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, यानी कि इलेक्ट्रॉन बांटना। अब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, इलेक्ट्रॉन बांटेंगे कहाँ, तो हमको क्या पता है कि इलेक्ट्रॉन कहाँ रहता है, एटम में। ये हमने एक ले लिया एटम, एटम के सेंटर में क्या होता है, न्यूक्लियस, और न्यूक्लियस के बाहर में क्या होते हैं, ये शेल होते हैं या ऑर्बिट होते हैं। शेल या ऑर्बिट की संख्या कितनी होती है ये पता नहीं, इन्फिनाइट, ठीक है ना, बहुत सारे हो सकते हैं। तो अभी हम बात करेंगे यहाँ पर सेवन सेल या ऑर्बिट की। तो हमने यहाँ पर न्यूक्लियस के बाहर हमने यहाँ पर सेवन सेल या ऑर्बिट ले लिया है, K L M N O P Q या one two three four five six seven से इसको रिप्रेजेंट किया गया है, ठीक है। ये जो सेल है, इन सेल में हमको इलेक्ट्रॉन्स को बांटना है, ठीक है, कि के में हमने कितने इलेक्ट्रॉन्स डाले, यानी कि यहाँ पर मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, एल में हमने यहाँ पे कितना इलेक्ट्रॉन दिया, फिर एम में हमने कितना इलेक्ट्रॉन दिया, एन में कितना इलेक्ट्रॉन दिया। तो ये जो हम इलेक्ट्रॉन इसमें बांटते चल रहे हैं तो हम क्या कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कर रहे हैं। तो इलेक्ट्रॉन को बांटना, देखिए शेल में भी हम इलेक्ट्रॉन को बांट सकते हैं, ठीक है, K L M N O P Q, इन शेल में हमने इलेक्ट्रॉन को डिस्ट्रीब्यूट किया, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हमने किया सेल के अंदर। पढ़ चुके हैं कि शेल, शेल के अंदर क्या होता है, सबसेल होता है, यानी कि शेल को हम और क्या बोलते हैं, ऑर्बिट। तो शेल यानी कि ऑर्बिट, और ऑर्बिट के अंदर क्या होगा, सब ऑर्बिट। तो शेल सबसेल इसको कहा जाए या फिर इसको ऑर्बिट, इसको सब ऑर्बिट कहा जाए, एक ही बात है। तो शेल कितने हमने लिया है यहाँ पर, K L M N O P Q, और इनमें हमने सेल के अंदर क्या होता है, सबसेल होता है, यानी कि सबसेल कितने होते हैं हमारे, चार, एस पी डी और एफ। तो हमने यहाँ पर फोर सबसेल ले लिया है, ठीक है, एस पी डी एफ, और के में एक हमने एस लिया है, एल में एस पी, एम में तीन होता है एस पी डी, एन में एस पी डी एफ, ओ में हो जाएगा एस पी डी एफ, फिर पी में एस पी डी और क्यू में एस पी। इस तरीके से हमने सेल के अंदर सबसेल का यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कर लिया है। अब सबसेल जो होता है, सबसेल के अंदर क्या होता है, ऑर्बिटल। तो एस सबसेल में एक ऑर्बिटल होता है, ऑर्बिटल को हम इस तरीके से रेक्टेंगुलर बॉक्स से दिखा रहे हैं। तो एक सबसेल में एस में है एक ऑर्बिटल, और एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम कितने होते हैं, दो इलेक्ट्रॉन।
पी में तीन ऑर्बिटल होगा, इसमें मैक्सिमम सिक्स इलेक्ट्रॉन, डी में five orbital maximum ten electron, F में सेवन ऑर्बिटल मैक्सिमम फोर्टीन इलेक्ट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो सेल के अंदर सबसेल, सबसेल के अंदर ऑर्बिटल होता है और इलेक्ट्रॉन इन ऑर्बिटल्स में रहते हैं। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो हम करेंगे तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सेल के अंदर है ना, यदि हम इलेक्ट्रॉन को सेल के अंदर डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो ये मेथड किसने बताया था हमको, बोरबरी ने बताया था। यानी कि हम बोरबरी के रूल में हम पढ़ेंगे कि किस तरीके से इसमें अगर हमको इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूट करना है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हमको करना है सेल के अंदर, तो हम कैसे करेंगे। सबसेल में इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करना, ये हम अबाउ प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग पढ़ेंगे, ठीक है। और उसके बाद ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन को किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करना है इसके बारे में पाउली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल और हुंड्स रूल इसमें आते हैं। इनके थ्रू हम ये स्टडी करेंगे कि किस तरीके से ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूट होंगे। यानी कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का हमने यहाँ पर देखा कि एक तरीके से यहाँ पे थ्री मेथड है। पहला इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इन सेल, दूसरा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इन सबसेल और तीसरा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इन ऑर्बिटल। तो फिलहाल आज हम स्टडी करेंगे कि किस तरीके से सबसेल में हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। सबसेल में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करते हुए इस सबसेल के मेथड से ही हम जो है सेल में भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करना सीखेंगे। तो सबसेल का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन और सेल का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ऑर्बिटल का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ये तीनों ही हम एक साथ इनको लेकर के चलते हैं अभी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में। फिर मैं आपको अलग से इसमें Pauli exclusion principle, Hund's rule, Borbély, ठीक है, और अबाउ प्रिंसिपल, इनके बारे में आपको मैं अलग से इसमें बताऊंगी। हमने ये सबसेल का हमने ये मेथड ले लिया, ठीक है। सबसेल को इस तरीके से एरो के थ्रू आपको दिखाया गया है। ये देखिए वन एस, वन एस के बाद यहाँ पर टू एस और two P, three S, three P, three D, four S, four P, four D, four F, five S, five P, five D, five F, इस तरीके से इनको अरेंज कर लिया गया है, ठीक है। ये चीज़ बनाने आना चाहिए आपको, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर कोई बड़ा एटॉमिक नंबर आ जाता है और आपको ये लर्न नहीं है तो आप इसको फटाफट बना सके। बनाएंगे हम कैसे, ये हमने ले लिया एस, एस पी, एकदम बराबर में करते जाएंगे, एस, एस के ठीक नीचे एस, ठीक है। फिर देखिए यहाँ पर एस, पी और डी प्रॉपर डिस्टेंस पर, फिर एस, पी और ये डी और ये एफ एकदम प्रॉपर डिस्टेंस पर, और सब एक दूसरे के नीचे आने चाहिए। फिर यहाँ पर हम लेंगे एस, पी, डी और एफ, इसको इक्वल लेंगे। फिर यहाँ पर हम कम करेंगे एस, पी, डी, हमने एफ को हटा दिया, फिर एस, पी, सेवन लेके चल रहे हैं हम, तो इस तरीके से इसका अरेंजमेंट करेंगे। सारे के नीचे एस, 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 देखिए ये है ना, पी, पी, डी, डी और एफ, एफ। अब ये क्या है हमारा वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, फाइव, सिक्स, सेवन। यहाँ ये टू से स्टार्ट हो रहा है, two, three, four, five, six, seven. ये थ्री से स्टार्ट हो रहा है, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, और ये हमारा फोर से स्टार्ट हो रहा है, फोर, फाइव, ठीक है। इतना करने के बाद अब आप इसको इस तरीके से ऐसे ऐसे इसको सीधा सीधा मिलाते चलेंगे, अगर हमने सही ढंग से इसको जमाया है, ठीक है ना, एस के नीचे एस, बिल्कुल ये प्रॉपर वे में अगर हमने इसको जमाया है तो सब एक दूसरे के साथ इस तरीके से ये कटते जाएंगे।
ये देखिए, ये हमने ले लिया और एरो हमने इधर की तरफ लगा दिया क्योंकि चलना हमको इधर से ऐसे है, ठीक है। तो ये चीज़ इस तरीके से आप फटाफट ये बना सकते हैं। अब, अब मैं आपको बताती हूँ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे करेंगे। देखिए सबसे पहले हमको चलना कैसे है, ये इसमें हमको कितने एरो दिखाई दे रहे हैं, ये हम किस वे में हमने इसको एडजस्ट किया है उसको छोड़ देते हैं। हम यहाँ एरो देखते हैं कि हमारे टोटल एरो कितने आए हैं। ये एरो देखिए, ठीक है, इसको मैंने नाम दे दिया क, ठीक है। क इसलिए नाम दिया क्योंकि अगर हम देखते हैं वन टू में नंबर्स में देखते हैं तो यहाँ पे नंबर्स ऑलरेडी है, और अल्फ़ाबेट में भी देखते हैं तो इसमें एस पी डी एफ ये लिखा हुआ है, इस वजह से मैंने इसको एक अलग दिया है क ख ग घ इस तरीके से। तो फर्स्ट एरो जो है हमारा वो क्या है, क। सबसे पहले हम क में इलेक्ट्रॉन देंगे, ठीक है, कौन है यहाँ पर, वन एस, यानी कि जब भी हमको इलेक्ट्रॉन देना होगा, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का मतलब इनको इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूट करना, इतने सारे ये लाइन में खड़े हैं, ठीक है, आप किसको इलेक्ट्रॉन पहले देते हैं और कितना इलेक्ट्रॉन देते हैं, इसी को हम क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो हमने सबसे पहले इलेक्ट्रॉन दिया क में वन एस को, फिर हम हमारा एक एरो खत्म, हम ख वाले एरो में आ गए। ख वाले एरो में हम सबसे पहले देंगे इलेक्ट्रॉन टू एस को, उसके बाद ये एरो खत्म, इसमें एक ही बैठा हुआ था, ठीक है। अब हम आ जाएंगे ग वाले एरो में। ग वाले एरो में दो है यहाँ पर, टू पी है और थ्री एस है, और हम आ किधर से रहे, हमारा एरो यूं है, ठीक है ना। इस तरीके का मतलब कि पहले पीछे वाले को देंगे फिर आगे वाले को देंगे। तो पहले हम टू पी को देंगे और फिर थ्री एस को देंगे। फिर हम आ जाएंगे घ में। घ में पहले हम थ्री पी को देंगे पीछे वाले को, फिर हम फोर एस को देंगे आगे वाले को, ठीक है ना। एरो यूं नीचे की तरफ आ रहा है। फिर हम अंगा में आ जाएंगे, इसमें हम पहले थ्री डी को देंगे, फिर फोर पी को देंगे, फिर फाइव एस को देंगे। च वाले में four D, five P, six S, छ वाले में four F, five D, four P, seven S, ठीक है। ज वाले में फाइव एफ, सिक्स डी और सेवन पी। इस तरीके से हम इलेक्ट्रॉन का डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अब हमने एक एग्जाम्पल ले लिया यहाँ पर, जैसे हमने कार्बन का हमको करना है, ठीक है। कार्बन का एटॉमिक नंबर कितना दिया हुआ है, सिक्स, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हमेशा एटॉमिक नंबर का ही होता है, क्योंकि एटॉमिक नंबर मतलब क्या, ये इलेक्ट्रॉन है, उस एटम में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी है, सिक्स है, ठीक है ना। कार्बन एटम में कितने इलेक्ट्रॉन है, सिक्स है। अब ये सिक्स इलेक्ट्रॉन उस एटम के अंदर किस तरीके से इसमें उनका अरेंजमेंट होगा, उस चीज को इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के थ्रू बताया जाता है। अब ये कार्बन है, इसका एटॉमिक नंबर है सिक्स, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करते हैं। सबसे पहले हम किसको इलेक्ट्रॉन देंगे, वन एस को। ये वन एस हमने ले लिया। वन एस, एस कितना इलेक्ट्रॉन लेता है ये चीज आपको पता होना चाहिए। एस में मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन, मतलब ज्यादा से ज्यादा दो ले सकता है, कम लेना चाहे तो एक भी ले सकता है। पी जो होगा मैक्सिमम सिक्स लेगा, मिनिमम वन टू सिक्स है ना, मिनिमम एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है। डी मैक्सिमम टेन, मिनिमम दस से कम, और एफ मैक्सिमम फोर्टीन, मिनिमम फोर्टीन से कम, ठीक है। तो इस तरीके से इनका ये इलेक्ट्रॉन लेने की कैपेसिटी होती है।
तो कार्बन में हमने सबसे पहले वन एस को इलेक्ट्रॉन दिया, ठीक है, कितना इलेक्ट्रॉन वन एस लेगा? टू, जो दो इलेक्ट्रॉन लेगा इसको हम लिखेंगे ऊपर वन एस टू, ठीक है। छह इलेक्ट्रॉन हमारे पास है, उसमें से हमने दो दे दिया। अब आगे हम किसको देंगे? ख वाले में आ जाएंगे। ख वाले में कौन है? टू एस। टू एस को हमने कितना इलेक्ट्रॉन दिया? दो, ठीक है, क्योंकि ये भी क्या है? एस है, एस है तो कितना इलेक्ट्रॉन लेगा? दो लेगा। One S two, two S two. अब हम ग वाले में आ जाएंगे। ग वाले में पहले हम किसको देंगे? टू पी को देंगे, टू पी, ठीक है। हमने दो और दो चार, ये भी देखते चलिए कि हमारे पास इलेक्ट्रॉन है भी या नहीं। अब हम यहाँ पर पी की कैपेसिटी देखते हैं तो पी ले तो सकता है छः इलेक्ट्रॉन, लेकिन क्या है आपके पास छः इलेक्ट्रॉन देने को है? यदि हमारे पास छः इलेक्ट्रॉन नहीं है तो जो हमारे पास, मैंने आपको बताया कि ये मैक्सिमम सिक्स लेते हैं, मिनिमम तो जितना आप देंगे उतना ले सकते हैं ये, ठीक है। तो हमारे पास कितना इलेक्ट्रॉन है वो देखते हैं। छः हमारा एटॉमिक नंबर था, इलेक्ट्रॉन हमारे पास कितने बचे? चार तो हमने दे दिए, बचे कितने? दो। तो यहाँ पर हमने रख दिया ये टू इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो ये हो गया one S two, two S two, two P two. तो ये हमने कार्बन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कर लिया, ठीक है। अब हम क्या करते हैं इसका, देखिए ये हमने जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किया है ना, ये हमने किया है सबसेल में। अब इस सबसेल वाले इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को पहले हम इसको चेंज करते हैं ऑर्बिटल में। अब अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑर्बिटल में करना है, इसको ऑर्बिटल में शो करना है तो कैसे करेंगे? देखिए एस जो होता है उसमें कितने ऑर्बिटल होते हैं? एक ऑर्बिटल होता है, और इसमें इलेक्ट्रॉन कितने हमको दिखाई दे रहे हैं? दो। तो दो इलेक्ट्रॉन में से एक इलेक्ट्रॉन तो ऐसे रहेगा, सीधा बनाएंगे, और एक इलेक्ट्रॉन ऐसे उल्टा बनाएंगे, ठीक है। सीधा वाला क्लॉकवाइज स्पिन कर रहा है, उल्टा वाला एंटी क्लॉकवाइज स्पिन कर रहा है। ये हम ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यानी कि ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉनिक, अ, इलेक्ट्रॉन का डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं। ये भी एस, एस का एक ऑर्बिटल हमने बना दिया, कितने इलेक्ट्रॉन है इसमें? टू, ये इस तरीके से, ठीक है। अब हमने यहाँ पर क्या ले लिया, ये पी ले लिया। पी में यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन दिखाई दे रहे हैं? दो। अब आप दो इलेक्ट्रॉन कैसे भरेंगे? क्या आपने ऐसे एक और एक दो ऐसे भर देंगे? नहीं, ये यहाँ पर गलत हो जाएगा। आगे हम ये हुंड्स रूल में देखेंगे इलेक्ट्रॉन का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे किया जाता है। सब में पहले एक एक इलेक्ट्रॉन भरते हैं, जितने भी ऑर्बिटल दिखेंगे ना सभी ऑर्बिटल में पहले एक एक इलेक्ट्रॉन, यानी कि सबसे पहले अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन भरिए, उसके बाद ही इलेक्ट्रॉनों का पेयरिंग करना शुरू करेंगे जब सारे ऑर्बिटल में एक एक इलेक्ट्रॉन हो जाए तब। तो यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन हम कैसे भरेंगे? एक हमने इसमें दिया, दूसरा हम यहाँ नहीं दे सकते, हम दूसरा यहाँ देंगे, ठीक है। तीसरा हमारा यहाँ आएगा, उसके बाद चौथा यहाँ से आना शुरू होगा, ठीक है। तो ये देखिए इस तरीके से हमने किया इसका ऑर्बिटल, अ, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है ना, ऑर्बिटल में किस तरीके से इलेक्ट्रॉन को जमाना है। लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी एक आपको मैं बताऊं, यहाँ पर हमारा एक रूल फॉलो होता है जो कि अब बाद में मैं आपको बताऊंगी। यहाँ जो ये इसका एक इलेक्ट्रॉन है, एस का जो ये वाला इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन क्या करता है कि यहाँ से जंप करके इधर चला जाता है, ठीक है। यहाँ से ये जंप करके और ये इलेक्ट्रॉन यहाँ चला गया। तो अब इसमें टोटल हमको अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी हो गई?
एक, दो, तीन, चार, चार अनपेड इलेक्ट्रॉन की संख्या है, तो चार अनपेड इलेक्ट्रॉन को पेयर्ड करने के लिए जितने इलेक्ट्रॉन की जरूरत पड़ेगी वही इलेक्ट्रॉन, जरूरत वाली इलेक्ट्रॉन उस कार्बन की क्या होगी, वैलेंसी होगी। तो कार्बन की वैलेंसी हमेशा हम क्या पढ़ते हैं, फोर पढ़ते हैं। अगर मैं यहाँ से इलेक्ट्रॉन को हटा करके और यहाँ कर दूं तो यहाँ पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने मिलेंगे हमको, केवल टू मिलेंगे, यानी कि यहाँ पर इसकी वैलेंसी कितनी होनी चाहिए, टू होनी चाहिए। लेकिन वैलेंसी कितनी होती है, फोर होती है, क्योंकि यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन जंप करके यहाँ चला जाता है। ठीक है, क्यों जंप करता है इसके बारे में और स्टडी करेंगे अभी। तो ये हमने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कर लिया इसका सबसेल में, सबसेल से हम इसको ऑर्बिटल में भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कर लिया। अब इसी को हम शेल में भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इसका करते हैं। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, वन, ठीक है ना। वन का मतलब क्या कि के की बात हो रही है, यानी कि के में कितने इलेक्ट्रॉन है यहाँ पर, टू, तो टू इलेक्ट्रॉन हो गए के में। ठीक है, सेल की बात कर रहे हैं, K L M N O P Q. अब देखिए यहाँ पर भी टू, यहाँ पर भी टू, यानी कि ये दोनों ही क्या है, एल है। ठीक है, तो सॉरी इसको नीचे लिखते हैं के और ये हो गया एल, तो दो ये, ये भी है, दो ये भी, यानी कि दोनों ही क्या है, ये टू फैमिली वाले ये दोनों ही हैं, है ना। तो दोनों के इलेक्ट्रॉन को ऐड कर दीजिए, दो और दो चार, तो यहाँ पे हो गया टू कॉमा फोर, यानी के में दो इलेक्ट्रॉन और एल में कितने हैं, चार इलेक्ट्रॉन हैं। अब इनके सेल के अकॉर्डिंग, सेल में इलेक्ट्रॉन देखते हुए अब आप क्या कर सकते हैं, उस एटम का शेप बना सकते हैं। ठीक है, ये न्यूक्लियस हो गया, न्यूक्लियस के बाहर अब देखिए इसमें कितने सेल आपको दिखाई दे रहे हैं, दो, एक तो के दिखाई दे रहा है, दूसरा क्या दिखाई दे रहा है, एल। तो ये हमने ले लिया के, ठीक है, और ये हमने ले लिया एल। के में कितने इलेक्ट्रॉन है, दो, दो इलेक्ट्रॉन भर दिया। एल में कितने इलेक्ट्रॉन है, चार, एक दो तीन चार। ठीक है, ये हमारा एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन शो हो गया। ठीक है, दूसरा एग्जाम्पल हम ले लेते हैं, एफ, एफ का एटमिक नंबर नाइन, फ्लोरीन, फ्लोरीन का एटमिक नंबर हमने नाइन ले लिया। अब इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सबसे पहले हम कैसे करेंगे, सब सेल में करेंगे। ठीक है, सब सेल में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, पहले हमने इलेक्ट्रॉन किसको दिया, वन एस को, वन एस को कितना इलेक्ट्रॉन देंगे, टू, वन एस टू, उसके बाद टू एस टू, उसके बाद टू पी। ठीक है, हमारे पास कितने इलेक्ट्रॉन है, नाइन, तो चार तो हो गए। ठीक है, बचे कितने हमारे पास, पांच इलेक्ट्रॉन। ठीक, तो यहाँ पर हमने कर दिया पी, वैसे लिखता लेता कितना है, सिक्स इलेक्ट्रॉन, लेकिन हमारे पास सिक्स इलेक्ट्रॉन है नहीं देने के लिए, तो हम उसको कम भी दे सकते हैं। तो ये पाँच चार नौ, ठीक है, नौ इलेक्ट्रॉन, नाइन इलेक्ट्रॉन का डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया। और इसको पढ़ेंगे कैसे, one S two, two S two, two P five, इस तरीके से पढ़ेंगे। अब इसको हमको ऑर्बिटल में अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करना है, हुंड्स रूल को फॉलो करते हुए करेंगे। पहले हमने एक ऑर्बिटल बनाया, दो इलेक्ट्रॉन, फिर हमने ये ऑर्बिटल बनाया, फिर दो इलेक्ट्रॉन, और फिर हमने ये पी का ऑर्बिटल बनाया, इसमें हमको पांच इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूट करना है।
पहले एक, दो, तीन, ठीक है, सब में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन भरेंगे, फिर अब पेयरिंग करना शुरू करेंगे, फिर ये और ये, तो एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, ये हो गया हमारा ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। अब इसको हमको अगर शेल में करना है, इसको के एल एम एन में करना है तो कैसे करेंगे, ये देखिए वन वाला तो केवल एक ही है, ये रहा, और टू वाले, ये टू वाला और ये टू वाला, इन दोनों को एक साथ कर लेंगे। तो यहाँ पे कितने हो जाएंगे, दो इलेक्ट्रॉन और पाँच और दो, ये कितने हो जाएंगे, सात इलेक्ट्रॉन, दो और सात, ये हो गया के में और ये हो गया एल में। अब हमको एटम बनाने को देगा तो बना लेंगे ये न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के बाहर पहला सेल और ये दूसरा सेल, पहले में है यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन और दूसरे में है एक दो तीन चार पाँच छः सात इलेक्ट्रॉन, ठीक है। ये जो हम इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं कि पहले वन एस में इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं, फिर टू एस में दे रहे हैं, फिर टू पी में दे रहे हैं, फिर थ्री एस में दे रहे हैं, क्यों ऐसा कर रहे हैं कि ये एक्चुअल में एनर्जी लेवल के अकॉर्डिंग बनाया गया है। वन एस की एनर्जी जो होती है वो सबसे कम होती है, वन एस से ज़्यादा एनर्जी होती है टू एस की, टू एस से ज़्यादा एनर्जी होती है टू पी की, टू पी से ज़्यादा एनर्जी होती है थ्री एस की, और थ्री सी थ्री एस से ज़्यादा एनर्जी फोर थ्री पी, फिर फोर एस। तो ये सब जितने यहाँ पर बैठे हुए हैं ये अपने एनर्जी लेवल के बढ़ते हुए क्रम में बैठे हुए हैं, इंक्रीजिंग ऑर्डर में बैठे हुए हैं। तो सबसे पहले हमको इलेक्ट्रॉन मिनिमम एनर्जी वाले को देना है, उसके बाद धीरे धीरे उससे ज़्यादा जिसकी एनर्जी है उसको देंगे, फिर उससे ज़्यादा जिसकी एनर्जी है उसको देंगे। इस तरीके से एनर्जी का क्रम बढ़ाते हुए हम इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो ये अबाउ प्रिंसिपल में यही बताया गया है कि एनर्जी लेवल बढ़ाते हुए हमको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करना है, ठीक है। एक और एग्जाम्पल हम ले लेते हैं, जैसे एम एन ट्वेंटी फाइव, देखिए मैग्नीज ट्वेंटी फाइव, इसका एटॉमिक नंबर, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे। सबसे पहले हम किस में कर रहे हैं, सब सेल में, ठीक है। सब सेल में अबाउ प्रिंसिपल को यूज करते हुए तो क्या करेंगे इसमें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। देखिए सबसे पहले हम इलेक्ट्रॉन बनेंगे वन एस टू में, वन एस टू के बाद two s two, two s two के बाद टू पी सिक्स, उसके बाद three s two, three p six, four s two, three d. एक बार देख लेते हैं हमने कितने इलेक्ट्रॉन दे दिए, छः छः बारह छः अठारह दो बीस, है ना। ट्वेंटी इलेक्ट्रॉन तो हमने दे दिए, बचा कितना हमारे पास, फाइव इलेक्ट्रॉन। डी की कैपेसिटी कितनी है, टेन है, लेकिन हमारे पास बचे कितने हैं, केवल फाइव इलेक्ट्रॉन बचे हैं, तो हम डी को केवल फाइव इलेक्ट्रॉन ही दे देंगे, ठीक है। यह हमने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किस में कर लिया, सबसेल में कर लिया। अब इसको चेंज करना है हमको ऑर्बिटल में, ठीक है। ऑर्बिटल में, ऑर्बिटल में कैसे करेंगे, ये एस है, एक है ये, ठीक है, ये भी एक रहेगा, पी है, पी में कितने रहेंगे, तीन, फिर ये एस एक, फिर ये पी आ गया, पी में कितने रहेंगे, तीन, फिर ये एस एक, और ये फिर डी है, डी में कितने ऑर्बिटल होते हैं, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। ये हमारा ऑर्बिटल्स रेडी हो गए। इनमें इलेक्ट्रॉन को भर दीजिए। यहाँ कितने इलेक्ट्रॉन है, दो, दो इलेक्ट्रॉन हमने भर लिया। यहाँ कितने इलेक्ट्रॉन है, दो, एक क्लॉकवाइज एक एंटी क्लॉकवाइज। यहाँ सिक्स इलेक्ट्रॉन है, हुंड्स रूल को फॉलो करते हुए भरेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। यहाँ पे दो है, एक और दो, यहाँ छः है, एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पर दो है, एक और दो, और यहाँ पे पाँच है, एक दो तीन चार पाँच।
ठीक है, ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया ऑर्बिटल में। अब अगर हमको इसको शेल में बनाना है तो हम क्या करेंगे, देखिए वन एस में है ना, वन वन फैमिली का यहाँ पर ये एक है, टू फैमिली का ये और ये दोनों है, इनको एक साथ ले लेंगे। थ्री फैमिली का ये, ये और ये, ठीक है, ये और ये है ना, थ्री फैमिली का ये एक साथ है और ये फोर फैमिली का। तो वन फैमिली, फर्स्ट वाली फैमिली में कितने इलेक्ट्रॉन है, दो इलेक्ट्रॉन। सेकंड वाली फैमिली में छः और दो आठ इलेक्ट्रॉन। उसके बाद थर्ड वाली फैमिली में छः और दो आठ, आठ और आठ और पाँच तेरह इलेक्ट्रॉन। उसके बाद चौथे वाले में कितने हो जाएगा, दो इलेक्ट्रॉन। ये हो गया के, ये हो गया एल, ये हो गया एम और ये हो गया एन। ठीक है, आठ दो दस और दस दो बारह, बारह और तेरह पच्चीस। ठीक है, तो ये हमने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कर लिया शेल में। अब यदि हम इसको चाहें एटम में इसको एडजस्ट करना चाहें तो ये न्यूक्लियस बनाएंगे। न्यूक्लियस के बाहर इसमें कितने शेल हैं, एक दो तीन चार, चार सेल। तो ये हो गया हमारा first shell, second shell, third shell और फोर्थ सेल। पूरा सर्कल में ही बना सकते हैं। दो इलेक्ट्रॉन, ये इसमें दो इलेक्ट्रॉन एडजस्ट करेंगे। उसके बाद इसमें आठ इलेक्ट्रॉन रहेगा, पूरे सर्कल में भरेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। और तीसरे में कितने इलेक्ट्रॉन, इसमें थर्टीन इलेक्ट्रॉन भरेंगे और इसमें टू इलेक्ट्रॉन भरेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से इलेक्ट्रॉन इसमें एडजस्ट रहेगा। तो ये हमने आज सीखा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। देखिए एक हम ले लेंगे केवल सबसेल, ठीक है ना, इसके थ्रू एसपीडीएफ वाला ये एक चार्ट बनाना मैंने आपको बताया, और अगर इसको प्रैक्टिस करेंगे तो ये चार्ट बनाने में हमको ज़्यादा से ज़्यादा थर्टी सेकेंड लगते हैं। तो हम ये फटाफट ये चार्ट बना लेंगे। चार्ट रेडी करने के बाद हमको कोई भी एटमिक नंबर दिया जाए हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हैं। और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एक बार यदि आपने एसपीडीएफ से सीख लिया तो उसके बाद उसको आप ऑर्बिटल में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, उसको सेल में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, उसको लेकर के आप एटम का स्ट्रक्चर भी बना सकते हैं। ठीक है ना, कि एटम में किस तरीके से इलेक्ट्रॉन वहाँ पे शो है उसको हम दिखा सकते हैं। तो ये हमने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देख लिया। अभी हमारा टॉपिक इसमें और आगे है। अब हम देखेंगे इसका एक्सेप्शन कि कहीं कहीं पर ये एटमिक नंबर, जैसे मैंने अभी का-, कार्बन में आपको दिखाया कि हम उसको टू पी टू न लिख रहे हैं, क्यों नहीं लिख रहे हैं उसका रीज़न देखेंगे। अभी उसके बाद हम ट्वेंटी फोर का देखेंगे, ट्वेंटी नाइन का देखेंगे। ये सारे कुछ एक्सेप्शनल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है और वहाँ पे एक्सेप्शन क्यों लग रहा है उनके बारे में स्टडी करेंगे। साथ में मैं आपको, अ, पाउली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल, हुंड्स रूल और बोरबरी इनके बारे में भी आपको बताऊंगी। तो ये हमारे नेक्स्ट वीडियो में रहेगा। तो आज का टॉपिक यही ओवर होता है। स्टडी करते रहिए। ओके।